हेलो दोस्तों, up2date facts की फुल डे न्यूज सीरीज पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस सीरीज में आपको कम से कम वक्त में देश और दुनिया की अहम खबरें बताई जाएंगी। तो चलिए चलते हैं आज के खबरों की तरफ। प्रधानमंत्री मोदी आज अपना बहत्तरवां जन्मदिन मना रहे हैं। इस मौके पर उन्होंने अफ्रीकी देश नमीबिया से लाए आठ चीते मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में रिलीज किए हैं। भारत का आखिरी चीता उन्नीस सौ सैंतालीस में मर गया था और उसके बाद उन्नीस सौ बावन में भारत में चीतों को एक्सटिंक्ट करार दिया गया था। अब सत्तर साल बाद दोबारा चीतों को भारत में री इंट्रोड्यूस किया गया है। दो हज़ार नौ में African cheetah introduction project in India के साथ चीतों को भारत लाने की बात शुरू हुई थी। अब इस प्रोजेक्ट का नाम प्रोजेक्ट चीता है। आज हैदराबाद में हैदराबाद लिबरेशन डे और तेलंगाना नेशनल इंटीग्रेशन डे मनाया जा रहा है। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जब देश आज़ाद हुआ तब हैदराबाद में निज़ाम रूल करते थे और वो भारत में शामिल होना नहीं चाहते थे। इसके बाद सरदार पटेल के पुलिस एक्शन के जरिए तेरह से अठारह सितंबर उन्नीस सौ अड़तालीस के बीच हैदराबाद को भारत में शामिल किया गया था। कर्नाटक सरकार प्रधानमंत्री के जन्मदिन उत्सव के तौर पर राज्य में पंद्रह दिन का मेडिकल कैंपेन चलाएगी। इस कैंपेन को आज कर्नाटका के सीएम बसवराज बोम्मई लॉन्च करेंगे और यह दो अक्टूबर तक चलाया जाएगा। इसी के साथ कर्नाटक सरकार ने आज कहा है कि राज्य के बीदर और बेल्लारी के बीच के रोड को चार लेन किया जाएगा। राजस्थान सरकार ने राज्य के गवर्नमेंट डिपार्टमेंट और प्राइवेट सेक्टर के बीस हजार महिला एम्प्लॉइज के लिए वर्क फ्रॉम होम स्कीम शुरू की है। गुजरात के हरिपुर के करीब धंडुका बगोदरा हाईवे पर आज एक कार ट्रक कॉलिजन में एक ही फैमिली के पांच लोगों की मौत हुई है, जिसमें दो बच्चे भी शामिल हैं। Adani Group ने भारत के सबसे बड़े बिजनेस ग्रुप के तौर पर TATA Group को पीछे छोड़ दिया है। Adani Group की कंपनीज की मार्केट वैल्यूएशन 20.74 लाख करोड़ रुपीस है और वहीं पर दूसरी तरफ TATA Group की कंपनीज का मार्केट कैप 20.7 लाख करोड़ रुपीस है। महाराष्ट्र सरकार ने अपने राज्य में Johnson and Johnson baby powder के मैन्युफैक्चरिंग लाइसेंस को इमीडिएट इफेक्ट के साथ कैंसिल कर दिया है। इंस्पेक्शन के दौरान इस पाउडर की क्वालिटी सब स्टैंडर्ड पाई गई थी। ओडिशा के झारसुगुड़ा संबलपुर बिजू एक्सप्रेसवे पर एक बस ट्रक एक्सीडेंट में जेएसडब्ल्यू प्लांट के छह एम्प्लॉयज की मौत हुई है और बीस जख्मी हुए हैं। स्कूल के बच्चों में बढ़ते हुए बुखार के केसेस के चलते पुडुचेरी एडमिनिस्ट्रेशन ने यूनियन टेरिटरी के तमाम पहली से आठवीं कक्षा के बच्चों को सत्रह सितंबर से पच्चीस सितंबर दो हज़ार बाईस तक छुट्टी डिक्लेयर कर दी है। दिल्ली पुलिस के एंटी करप्शन ब्रांच ने आज दिल्ली वक्फ बोर्ड स्कैम में आम आदमी पार्टी के एमएलए अमानतुल्लाह खान को गिरफ्तार किया है। भारत के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स अपने दो साल के सबसे निचले लेवल्स पाँच सौ पचास बिलियन डॉलर्स तक पहुंच गए हैं। रशिया यूक्रेन वॉर के शुरू होने के बाद भारत के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स में काफी कमी आई है।
राजस्थान के चित्तौड़गढ़ में एक एसयूवी और ट्रक के बीच हुई टक्कर में चार लोगों की मौत हुई है और आठ जख्मी हुए हैं। पोस्ट सोवियत कंट्रीज किर्गिस्तान और ताजिकिस्तान के बीच हुए बॉर्डर क्लैशेस में 24 लोगों की मौत हुई है और सतासी जख्मी हुए हैं। Kyrgyz ministry of emergency situations ने कहा है कि एक लाख छत्तीस हज़ार लोगों को कॉन्फ्लिक्ट जोन से दूसरे सेफ जगहों पर शिफ्ट किया गया है। नेपाल के अच्छम जिले में हुए मल्टीपल लैंडस्लाइड्स में अब तक 14 लोगों की मौत हुई है और 10 लोग मिसिंग बताए जा रहे हैं। अब तक 10 लोगों को रेस्क्यू भी किया गया है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO आज वर्ल्ड पेशेंट सेफ्टी डे मना रहा है। इस मौके पर WHO ने अनसेफ मेडिकेशन प्रैक्टिसेस और एरर्स को कम करने की अपील की है। सीरिया के दमश्क एयरपोर्ट के करीब आज इसराइली एयर स्ट्राइक में पांच सीरियन सोल्जर्स की मौत हुई है। United Nations International Children Emergency Fund UNICEF ने आज कहा है कि पाकिस्तान में बाढ़ के बाद तकरीबन 34 लाख बच्चों को लाइफ सेविंग सपोर्ट की ज़रूरत है। बाढ़ में जमे पानी के कारण बाढ़ से प्रभावित इलाकों में पानी से फैलने वाली बीमारियां जैसे कि डेंगू उरूज पर हैं। अफ्रीकी देश तुनिसिया में फेक न्यूज़ फैलाने के जुर्म में पाँच से दस साल कैद की सज़ा का नया कानून बनाया गया है। ईरान में एक 22 साल लड़की महसा अमीनी की मॉरल पुलिस की कस्टडी में डेथ हुई है। इस लड़की को मॉरल पुलिस ने हिजाब फॉलो न करने पर गिरफ्तार किया था। इस लड़की की डेथ के बाद देश में कई जगह पर प्रोटेस्ट हो रहे हैं। अफ्रीकी देश गिनिया में साल 2009 में एक स्टेडियम मसाकर में एक सौ सत्तावन लोगों को जान से मार दिया गया था और तकरीबन 109 औरतों का रेप किया गया था। अब गिनिया में इस जुर्म के मुजरिमों पर केसेस चलने शुरू हुए हैं। म्यांमार बांग्लादेश बॉर्डर के करीब म्यांमार मिलिट्री के जरिए की गई मोर्टार फायरिंग में बांग्लादेश में एक रोहिंग्या व्यक्ति की मौत हुई है। दोस्तों, ये थी आज की फुल डे न्यूज़। हमारे वीडियो को लाइक और share करें और अगर आपको हमारा काम पसंद आ रहा है तो हमारे चैनल को subscribe करें। इसी के साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि कोई भी नई नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।